नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से YouTube channel Shiksha Gyan में, जहां पे मिलेगी आपको राजस्थान की हर एक भर्ती से जुड़ी जानकारी सबसे पहले सबसे तेज़। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप सभी को पता चल ही गया होगा राजस्थान की बड़ी भर्ती Helper 2 की कट ऑफ के बारे में पूरा विश्लेषण के साथ हम बताएंगे। आंसर की आने के बाद की जो कट ऑफ है, आप सभी ने आंसर की मिलान कर ली होगी और उससे अनुमान लगा लिया होगा कि किसका कितने नंबर है वो बन रहे हैं और कितने में अपना है वो आ जाएगा। तो इसके बारे में है हम कट ऑफ लेके आए पूरे विश्लेषण के साथ, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और इसमें बताने वाले हैं कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, रिजल्ट डेट, रिजल्ट कब घोषित होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी कि आपको लगता है कि अपना सिलेक्शन हो जाएगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपने को क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे। तो इस वीडियो में चलने से पहले कृपया एक बार रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे सटीक जानकारी दी जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें टोटल जो वैकेंसी आई थी वो आई थी 2412 पोस्ट पे ये वैकेंसी आई थी। इसमें जिसने जिसने फॉर्म अप्लाई किया वो क्या था, 3.75 लाख ने इसमें फॉर्म अप्लाई किया था, जिसमें से लिखित एग्जाम दिया था समथिंग 3 लाख ने दिया था। और क्वेश्चन आपके थे इसमें 100 और जो नंबर थे वो भी आपके 100, हर क्वेश्चन एक नंबर का था और इसमें नॉन नेगेटिव मार्किंग थी आपके लिए। और दोस्तों इसमें जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पहुंचेंगे वो समथिंग 1.5 गुना अभ्यर्थी इसमें पहुंचने वाले हैं। तो दोस्तों इसमें 3600 समथिंग अभ्यर्थी इसमें पहुंचने वाले हैं, 1.5 गुना अभ्यर्थी इस वेरिफिकेशन में पहुंचने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए जो प्रत्येक सीट के लिए इसमें कंपटीशन बताया जा रहा है कि तिरासी, एक सीट के लिए 83 स्टूडेंट है और उनके कंपटीशन है वो इस प्रकार से है वो चल रहा है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हर डिस्कॉम की जो जयपुर, अजमेर, जोधपुर की की पोस्ट कितनी थी। तो दोस्तों जयपुर जो डिस्कॉम है उसमें 1360 थी और अजमेर डिस्को में 391 थी और जोधपुर में 338 थी और राजस्थान जो है उसमें 323 थी टोटल। और दोस्तों इसमें फॉर्म आपको पता है अलग-अलग भरे गए थे। जो जयपुर है उसमें 2.25 लाख भरे गए थे, अजमेर में 65,000 भरे गए थे, जोधपुर में 75,000 भरे गए थे और राजस्थान में 50,000 है वो टोटल भरे गए थे। तो दोस्तों इसके हिसाब से हमने कट ऑफ तैयार किया पूरे आंकड़े के अनुसार। आपने जो आंकड़े बताए थे 10,000 प्लस विद्यार्थियों की जो वोटिंग के बाद में हमने है वो एग्जिट पोल लगा के उसके बाद में ये कट ऑफ बनाई है। तो दोस्तों ये कट ऑफ इस प्रकार है वो रहने वाली है।
बिजली विभाग राजस्थान की ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है दोस्तों, आंसर की के बाद पूरे विश्लेषण के बाद बनाई गई कट ऑफ। दोस्तों यहाँ पे जनरल की बात करें तो आपकी जो अठहत्तर से तिरासी के बीच अपनी कट ऑफ है वो रह सकती है जनरल की। और इसमें बात कर लेते हैं ओबीसी कैंडिडेट की, तो ओबीसी की इसमें पिचहत्तर से सेवेंटी नाइन यानी उन्यासी इसमें आपकी कट ऑफ है ओबीसी में रहेगी आपकी। दोस्तों ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इससे कोई भी ऊपर नीचे नहीं होने वाली है, हो जाए तो एक या दो प्रतिशत हो सकते, उसके बाद में नहीं हो सकती। अस्सी की यहाँ पे बात करें तो तिहत्तर से छिहत्तर तक रहने वाली है और एस टी की बात करें तो सत्तर से चौहत्तर आपकी है वो कट ऑफ रहने वाली है और एक्स सर्विसमैन की छियासठ प्लस रहने वाली है। तो दोस्तों ये थी जो राजस्थान बिजली विभाग है उसकी कट ऑफ। और दोस्तों इसके बाद में हम बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा उसके बारे में। दोस्तों आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चन थे कि क्या नॉर्मलाइजेशन होगा, तो दोस्तों मैं साफ साफ बता दूं, कभी जो बिजली विभाग है उसमें कभी नॉर्मलाइजेशन नहीं होता है बिजली विभाग में, तो इसमें आप मान के चलिएगा इसमें कोई भी नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। आप सोच के मान रहे होंगे कि नॉर्मलाइजेशन से अपने दो नंबर बढ़ जाएंगे, लेकिन जो आपने हासिल किए वही नंबर आपके रहने वाले हैं। दूसरा जो क्वेश्चन पूछा था आपने, फिजिकल होगा या नहीं होगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं आपका किसी प्रकार का कोई फिजिकल नहीं होने वाला है। बिजली विभाग में कभी फिजिकल होता ही नहीं है, तो नहीं होने वाला है। और महिलाओं की कट ऑफ क्या अलग जाएगी, तो दोस्तों मैं बता दूं महिलाओं की कट ऑफ कोई भी अलग है वो नहीं जाने वाली है, क्योंकि जो कट ऑफ है वो दोनों की सेम रहने वाली है, चाहे पुरुष हो चाहे महिला, दोनों में कोई भी इस भर्ती में अंतर नहीं किया गया। रिजल्ट डेट की बात करें तो दोस्तों रिजल्ट आपको मैं कन्फर्म बता दूं कि अपनी 28 जनवरी से 5 फरवरी तक अपना रिजल्ट है वो आ सकता है। और दोस्तों आप बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको क्या क्या चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं आपका जाति प्रमाण पत्र होना आवश्यक है, आपके दसवीं की मार्कशीट होना आवश्यक है, उसके बाद में जो आपने फार्म भरा था उसकी स्लिप आपके पास होना आवश्यक है। और उसके बाद में बात करें तो यदि आप मैरिड हो तो मैरिज सर्टिफिकेट भी आपको इसमें चाहिएगा। और दोस्तों उसके बाद में पचास रुपये का स्टाम्प चाहिएगा जिस पे लिखा होना होगा कि आप में कोई भी आपके कोई अभी तक कोई केस नहीं चल रहा है और पुलिस वेरिफिकेशन में वो बता दिया जाएगा। और उसके बारे में आपको पचास रुपये स्टाम्प के साथ में आपको लिखवाना पड़ेगा। और उसके बाद में जो आपके समझ लो कि आपका चरित्र कैसा है, जो चरित्र साफ सुथरा उसके बारे में भी आपको पचास रुपये स्टाम्प पेपर पे लिखवाना होगा। और उस पर आपके जो भी है तहसील के तहसीलदार उनकी शेयर मोल होनी चाहिए। और दोस्तों इससे संबंधित कोई भी आपके मन में यदि कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो, हम आपका तुरंत प्रभाव से उसका आपको है वो जवाब देने वाले हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो कीजिए लाइक, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।